Hello student, I hope आप सभी अच्छे होंगे। जोहार झारखंड, मैं एस के सिंह एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो जैसे कि आप सभी को पता होगा, बेसब्री से बहुत ही ज़्यादा इंतज़ार होगा और आप सभी सोच रहे होंगे कहीं से एक ऐसा वीडियो मिल जाए मुझे कि जिसमें कंफर्म कर दिया जाए कि एडमिट कार्ड कब जारी होगा। देखिए, अभी तक जेएसएससी ने कुछ ऐसा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, परंतु बहुत सारे बच्चे का भी मानना है कि इस बार एग्ज़ाम टल जाएगी। तो इसी के लिए हम इस वीडियो को पहले बना रहे हैं और आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस बार एग्ज़ाम टलने की संभावना बिल्कुल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसके पीछे कुछ रीजन है। हाँ, झारखंड की मैं बात करूं तो झारखंड का जो पिछले रवैया रहा है, कभी भी उलट फेर बड़ा हो जाता है, तो बात की बात है, अगर किस्मत ही खराब होगा तो क्या कर सकते हैं। परंतु आप सभी को पता होना चाहिए कि जेएसएससी की जो एग्ज़ाम है सीजीएल का, जो आप तमाम बच्चों को पता था किस डेट पे दिया गया था, तो 28 जनवरी, अर्थात हमारे आज हो गए कितने, 19 तारीख, 28 जनवरी और भाई 2024 है ना, इस डेट में आपके एग्ज़ाम होने वाले थे। दूसरी जो डेट हमारा रिलीज हुआ है 4 फरवरी 2024 को, और इसी डेट पे एग्ज़ाम होने की संभावना है। मैं यह किस तथ्य पे बात कर रहा हूं, अभी भी बच्चे कंफ्यूज हैं कि सर एडमिट कार्ड अभी तक नहीं आया, उन्नीस तारीख होने को है तो कैसे होगा। तो ध्यान से देखिए, अगर बात करें तो ये कल का न्यूज़ है, मैं आज लेके आया वीडियो क्योंकि मैं सोचा नहीं था, ये छोटी सी थी, हमने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया था, जो मेरा टेलीग्राम चैनल है मैथ्स बाय सोनू सर, वहाँ पर इसकी ऑलरेडी मैंने वीडियो डाल दिया था पीडीएफ, परंतु कुछ बच्चे का मानना था तो मैंने सोचा चलो भाई एक वीडियो बना के आपको प्रोवाइड करवा देता हूँ। तो देखिए, जैसे कि ये कल के नोटिफिकेशन में आया क्या था कि जितने भी सेंटर जहां जहां एग्जाम होने वाले हैं, तमाम सेंटर पे तमाम जगह पे इसकी नोटिफिकेशन भेज दी गई है कि भाई तीन पाली में हमारा एग्ज़ाम होगा और बाकी सुविधा आपको करवाना है, जो भी जिस सेंटर का कार्य हो अपने कार्य में लग जाए। भाई पहला जो दिनांक दिया गया है 28/1/2024 और दूसरा है 4/2/2024, मतलब 28 जनवरी और 4 फरवरी दोनों डेट पे तीन तीन पालियों में एग्जाम होगा। प्रथम पाली की जो सबसे मॉर्निंग का समय है वो 8:30 से कितना दे दिया गया है, 10:30। ये 10:30 ये हिंदी का और इंग्लिश का क्वालिफाई पेपर है, तो इसमें मज़े से करिएगा, बहुत टाइम बचेगा, इसमें जल्दी करने की कोई ज़रूरत ही नहीं, इतना आराम आराम से आप कर पाओगे कि आपके पास ये बहुत इनफ समय दे दिया गया है, जो कि लैंग्वेज में है, सिर्फ क्वालिफाई पेपर है। दूसरी पेपर जो है हमारा, दूसरी पेपर जो है हमारा ग्यारह तीस से शुरू होगा, ठीक एक घंटे बाद, और ये कब तक चलेगा बॉस, तो ये चलेगा आपका एक बज के तीस मिनट तक चलेगा। जी हाँ, दूसरी पेपर जो हमारा चलेगा ग्यारह तीस से एक तीस चलेगा, ये भी दो घंटे का एग्जाम होगा। इसमें भी आप टाइम टेकिंग आराम से करना, कोई दिक्कत नहीं है, जितना आराम से हो सके क्वेश्चन को करना है। यहाँ पे कोई जल्दी नहीं है, आराम से क्वेश्चन। देखिए आपको ओएमआर सीट कलर करना है, अगर एक बार गलती कर दी तो मिस्टेक से आप सुधार भी नहीं सकते वहाँ पे। तो इस बात को ध्यान रखते हुए इसमें भी आराम से टाइम लीजिए। यहाँ दो घंटे की बहुत समय होता है। आप जीएस जैसे मान लो कि भाई पेपर टू लैंग्वेज पेपर में भी क्या है, क्वेश्चन पढ़ना है, आंसर करना है, तो एकदम आराम से करिएगा, थोड़ा सा भी इधर उधर से सोचना नहीं है कि हमको क्वेश्चन छूट जाएगा, एकदम आराम आराम से करके निकल जाना है। पेपर थ्री की जो बात है उसमें तमाम बच्चे ध्यान से देखिएगा, इसमें टाइम मैनेजमेंट आपको करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे जो पहले ये जो तीसरी पेपर की एग्ज़ाम होगी ये तीन बजे से स्टार्ट होने वाला है और तीन बज के कब तक चलेगा भाई, तीन बजे से लेके दोपहर के पाँच बजे तक चलेगा। और इस जो पेपर होगा पेपर थर्ड, ये आपके लिए भाई स्टार मान लो, यहाँ टाइम मैनेजमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसमें आपके मैथ्स हैं, इसी में आपके रीजनिंग है, इसी में आपके जीके जीएस है, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, झारखंड जीएस हो गया, आपका कंप्यूटर हो गया मेरे दोस्त, समझ रहे बातों को, साइंस हो गया सेगमेंट में, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपको टाइम देने की ज़रूरत है, और लास्ट में लिख लीजिए जीके जीएस है ना। तो यहाँ पे देखिए तीन सेगमेंट में आपको टाइम नहीं लगेगा, यहाँ पे नहीं लगेगा बहुत ज़्यादा, यहाँ पे टाइम नहीं लगेगा, यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा, पर यहाँ भी नहीं लगेगा। परंतु ये जो दो पेपर हैं ये देखिए रीजनिंग आपको इजी है परंतु टाइम टेकिंग है, मैथ्स आपके इजी है परंतु टाइम टेकिंग रहेंगे। यहाँ मैथ्स के लेवल अच्छा देखने को आपको मिलेगा। तो ये दोनों पेपर को आप देख लेना किसको पहले करना है किसको लास्ट में करना है। इन सभी पेपर को करने के बाद इसको टच कीजिएगा और जिसका जो बेटर है भाई वो अपने हिसाब से कर लेना। अब यहाँ पे ज़्यादा उपदेश देने की ज़रूरत मुझे नहीं है। तो अभी जो वीडियो बनाने का पर्पस था मेरा यही कि एग्ज़ाम तो इस डेट पे होने से रही, जो कि लिख दिया है तो होगा ही, परंतु आपका कार्य क्या है, एडमिट कार्ड, जो कि मैंने थंबनेल में आप देखे होंगे, तो सुन लीजिए, एडमिट कार्ड हो सकता है कि 20 के 20 एक दो हज़ार दो हज़ार चौबीस अर्थात कल के रात्रि 12 बजे या परसों के रात्रि 12 बजे तक आपको मिलने की लगभग संभावना है, क्योंकि ये आप लोग ये मान लीजिए और अपनी तैयारी को जो रफ्तार से कर रहे हैं उस रफ्तार से करते रहिए, कहीं से कम मत होने दीजिए। ये दोनों चीज़ें आपको बता दें। और भाई चलो इस पे जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है। और मेरे एक सेशन आ रहा है जो बिल्कुल 10 दिन में मैथ्स का एकदम पूरा चैप्टर रिवाइज करवा देंगे 10 दिन में। उसके लिए प्रतिदिन 7 बजे वाईटी पे जुड़ जाइएगा। और यहाँ पे मिक्स क्वेश्चन का एक सीरीज में लेके आ रहा हूँ, जिसमें भाई प्रत्येक चैप्टर के आपके प्रतिदिन 50 क्वेश्चन मैं करवाऊंगा 7 बजे से 9 बजे, और ये बिल्कुल ही फ्री होगा। तो ये 10 दिन वाला सेशन इसको ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आपके क्वेश्चन डायरेक्ट लड़ेंगे। ये वह प्रश्न होंगे जो प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो चलिए आज के लिए इस नोटिफिकेशन में इतना ही रखता हूँ। अगर आपको नोटिफिकेशन यूजफुल लगा हो, वीडियो यूजफुल लगा हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा भाई, और लाइक करना मत भूलिएगा, ये पहला आपका अधिकार है, लाइक ज़रूर करके जाइएगा। चलिए तो आज के लिए इतना ही, तब तक हम लोग मिलते हैं फिर से रियल नोटिफिकेशन जो जेएसएससी के द्वारा आउट हो जाएगा उसके बाद एक वीडियो बना के दे देंगे। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।